बच्चे नमस्कार, आपको Allrounders क्लासेस के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ, क्योंकि यूट्यूब पे सारी इन्फॉर्मेशंस नहीं रहती है। कई बच्चे इंक्वायरी करते हैं, फिर उनको समय वेस्ट होता है, इसलिए ना आपका समय वेस्ट हो ना Allrounders क्लासेस का समय वेस्ट हो, इसलिए हम कुछ इन्फॉर्मेशन आपको यूट्यूब के माध्यम से आपको बता रहे हैं, ताकि क्लासेस 2022 से जो शुरू होने वाली हैं SAS की, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन भी मिल जाए। कई बच्चों की शिकायत रहती है, सर आपका इन्फॉर्मेशन हमें मिलता नहीं है तो हम कैसे पढ़ें, या फिर कुछ रिसोर्सेज हो। तो रिसोर्स अपना यूट्यूब ही बच्चे, हम यूट्यूब के माध्यम से ही आपको ये इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। आप चाहो तो एक दूसरे फ्रेंड को बता सकते हो, है ना। हमारी क्लासेस बच्चे ऑनलाइन क्लासेस होती हैं और ये यूट्यूब पे नहीं होती हैं क्लासेस। हाँ, वीडियोस हमारे ज़रूर यूट्यूब पे आपको मिलेंगे, लेकिन वो जो वीडियो यूट्यूब पे हैं वो फ्री मिलेंगे आपको, है ना। फ्री में वीडियो आपको यूट्यूब पे मिलते हैं। बट यदि आप फुल क्लास करना चाहते हो, है ना, फुल क्लास, और किस किस की फुल क्लास है, SAS-AAO एग्ज़ाम जो CAG वाले करा रहे हैं उस एग्ज़ाम का, और दो कैटेगरी के, सिविल Accounts और सिविल ऑडिट्स, है ना बच्चे, सिविल Audit का, तो इसका दोनों का नाइन नाइन पीसीस के आपको सारे नाइन पीसी जो इन दोनों का है आपको अवेलेबल है एक ही जगह पे सारा कुछ, है ना। बाकी जैसे आप Commercial Audit के लिए, है ना, ये Commercial Audit के लिए या फिर आपका रेलवे के लिए या फिर Postal के लिए, तो इनका भी एग्ज़ाम CAG के इसी एग्ज़ाम के थ्रू होता है। तो उनकी सारी नाइन पीसी बच्चे एक जगह आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि अभी ये जो कॉमन पीसीज हैं, आप सिलेबस एक बार देख लो, बहुत सारी चीज़ें जो एक दूसरे से कॉमन है, तो इन पीसीज में जो भी कॉमन है आप उसका सारा का सारा वो पीसी पढ़ सकते हो। तो एक पहला क्लैरिफिकेशन तो ये आप देख लो। दूसरा मैं आपको बताऊँ कि Allrounders क्लासेस एक पेड क्लास है। यदि आप रेगुलर क्लास करना चाहते हो तो वो पेड क्लास है, और वो पेड क्लास पीसी वाइज के हिसाब से बच्चे, है ना, हर पीसी का आपको 5000 का फीस है, एक पीसी का फीस है। नेक्स्ट आपको बताऊँ, आपका एक पीसी का पर पीसी रेट है 5000 रुपीज़, ठीक है ना बच्चे। तो एक पीसी कोई पढ़ता है तो 5000 देता है। एक पीसी मीन्स कोई भी एक पीसी, ये नहीं कि पीसी वन कह रहा हूँ, कोई भी पीसी एट पढ़ रहा है या सिक्सटीन पढ़ रहा है, फोर्टीन, कोई भी पीसी एक पढ़ रहा है तो उस पीसी, पीसी के लिए फी उसको 5000 देनी है।
कोई भी दो पीसी पढ़ता है तो चूंकि ये फाइव थाउजेंड का ही रेट है तो टेन थाउजेंड देना होता है। कोई भी थ्री पीसी पढ़ते हैं तो उसके लिए फिफ्टीन थाउजेंड देना पड़ता है बच्चे, ठीक है। और कोई भी बच्चा तीन पीसी पढ़ता है तो उसकी नेक्स्ट सिक्स पीसीस या किसी की एक पीसी और रुक गई हो या कोई और दो पीसी रुक गई हो, कुछ भी रुक गई हो, यानी इसके बाद जो पीसी पड़ता है उसका फीस नहीं लिया जाता है, इसका फीस नहीं लिया जाता है, यानी फ्री हो जाती है। तो थ्री पीसीस के साथ कोई भी थ्री पीसी पढ़ते हैं तो उसके पास नेक्स्ट पीसीस जो है वो फ्री हो जाती हैं, ऐसा समझो बच्चे, ठीक है। फ्री यदि है तो इस सेंस में है, और यदि आप सिर्फ कोई इंडिविजुअल करना चाहते हैं तो वो ऐसे, बट इसका मतलब ये नहीं निकालें कि सर फिफ्टीन थाउजेंड टोटल कोर्स का फीस है तो आप नाइन पीसी के हिसाब से हम सत्रह सौ, अठारह सौ या पंद्रह सौ इस तरह कुछ दें या क्या दें, ऐसा नहीं बच्चे, अपने तरफ से फार्मूलेट नहीं करना है। जो हमारा टीम ने इस Allrounders क्लासेस की टीम ने जो फीस डिसाइड की है बच्चे, वो नो प्रॉफिट नो लॉस के बेसिस पे है, है ना, नो प्रॉफिट नो लॉस के बेसिस पे, क्योंकि इसमें आपको ट्वेंटी फोर सेवन आपको पूरा इंटरनेट पे आपको सारे मटेरियल्स वीडियोस प्रोवाइड कराना, सारे टेस्ट अवेलेबल रखवाना, उसको टेस्ट को कंडक्ट कराना, इसमें सारे कुछ में एक्सपेंडिचर्स जाते हैं, सर्विस प्रोवाइडर्स को देना प्लस स्टाफ को देना, तो आप नो प्रॉफिट नो लॉस पे है, है ना। पहला ये कंसेप्ट समझ लो। आपको ये फीस ज़्यादा लगेगी, कुछ बच्चों को ये फीस ज़्यादा लगेगी, मैं भी स्वीकार करता हूँ कि फीस ज़्यादा आपको पंद्रह हज़ार ये भी लगेगी, प्लस पाँच सौ इनरोलमेंट का भी फीस लेते हैं Allrounders क्लासेस, प्लस एक फ़ाइन सिस्टम भी है Allrounders क्लासेस का, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ, फ़ाइन सिस्टम भी। तो फीस तो बहुत ज़्यादा आपको लगेगी बच्चे। तो मैं ये नहीं कहता हूँ कि सारे बच्चे ऑलराउंडर क्लास में, Allrounders क्लासेस में बहुत लिमिटेड बच्चे ही पढ़ते हैं बच्चे, है ना, सभी के लिए ओपन है, बट कंडीशंस इतने इसके हार्ड एंड फास्ट हैं कि सब लोगों को वे सूट नहीं करते हैं। तो जिनको सूट करते हैं सिर्फ वही इस क्लास को ज्वाइन करते हैं और वो लिमिटेड ही बच्चे होते हैं। तो बहुत ज़्यादा क्लासेस में स्ट्रेंथ नहीं होती है, बहुत ज़्यादा बच्चे ऑल इंडिया लेवल पे आते हैं, बट हर स्टेट से एक आध एक आध बच्चे ही रहते हैं, तो ज़्यादा संख्या भी नहीं रहती है बच्चे, है ना। और आपकी फ़ी देनी होती है, तो इस कंडीशन में सारे बच्चों को ये सूट नहीं करता है। तो आप जिनको सूट करता है सिर्फ वही पढ़ो, सिर्फ फीस ही एक कंडीशन नहीं है, और भी सारे कंडीशंस हैं, मैं आपको दिखा बता देता हूँ ताकि आप लोगों को एक साथ सारा क्लैरिटी हो जाए। फीस तो आपको बता दिया, एक इनरोलमेंट फीस लगती है पाँच सौ रुपया। वो इनरोलमेंट किस लिए है? क्योंकि कोई बच्चा मान लीजिए नेक्स्ट टाइम क्लास करना चाहता है, उसकी सारी पीसी मान लीजिए नहीं निकल पाती है और नेक्स्ट टाइम क्लास करना चाहता है, तो नेक्स्ट टाइम क्लास करने के लिए उसका रिकॉर्ड हमारे पास रहे, इसलिए इनरोलमेंट सिस्टम बनाया गया है। या पहला उसको कुछ डेमो क्लास हमसे लेके देखना है कि हमको अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, तो इस पर्पज़ के लिए बनाया गया है, है ना। तो एक्चुअल में फीस हो गई पंद्रह हज़ार प्लस पाँच सौ, ऐसा पंद्रह हज़ार पाँच सौ समझ लो, ठीक है बच्चे। दूसरा एक सिस्टम है फाइन सिस्टम। फाइन क्या होता है?
फाइन होता है कि तीन टेस्ट, क्योंकि टेस्ट जैसे ही आपका कोई भी पीसी पढ़ाई जा रही है उसका चैप्टर या टॉपिक ख़त्म होता है तो वो टेस्ट अलॉट होता है, चाहे वो डेली टेस्ट हो सकता है या वीकली हो सकता है या जैसे रिक्वायरमेंट पड़ती है टेस्ट लेने की, कॉन्सेप्ट को क्लियर कराने के लिए, क्योंकि बिना टेस्ट के आपका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है। आपने कितना पढ़ा, कहानी सुन लिया, वो ठीक है, बट टेस्ट देने से आपको भी पता चलता है कि आप कितने अचीव किए हैं और आपके Allrounders टीम को भी पता चलता है, आपके फैकल्टी को भी पता चलता है कि इस बच्चे को कितना ग्रोथ हो रहा है, कितना इसमें और वर्कआउट कराने की ज़रूरत है। तो थ्री टेस्ट, लगातार थ्री टेस्ट, लगातार कंटिन्यूस, यदि थ्री टेस्ट आप में सिक्सटी परसेंट से कम मार्क्स लाते हैं, है ना, कम मार्क्स लाते हैं, फिर आपको फाइव हंड्रेड की फ़ाइन भरनी पड़ती है। ये भी एक कंपल्सन है। ये फाइन सुनते ही बहुत बच्चे नाराज़ हो जाते हैं, ऑलराउंडर से उल्टी सीधी बातें बोलने का प्रयत्न करते हैं, वो गलत है बच्चे। यदि आपको ये सिस्टम पसंद नहीं है तो हम आपको इनवाइट नहीं कर रहे हैं कि आप आके क्लास ज्वाइन करिए, बट हम इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं बच्चे, है ना। हर चीज़ का अपना एक टर्म्स एंड कंडीशंस और क्या इसके पीछे छुपा है राज, ये राज हमारा फ़ी लेने का फ़ी पर्याप्त है, हम फ़ी ही लेना चाहते हैं, हम आपसे फ़ाइन लेना नहीं चाहते हैं, क्लैरिटी के साथ कह रहे हैं। बट ये हम ये कहना चाहते हैं कि यदि आप इम्प्रूवमेंट नहीं कर रहे हो तो आपको फिर क्लास में रहने से कोई फ़ायदा होने वाला है नहीं, फ़ाइन भी देने से कोई फ़ायदा है नहीं। तो एक दो बार आपकी फ़ाइन लगेगी, यदि आपको लगता है कि पैसा बहुत लॉस जा रहा है, आप क्लास नहीं करना चाहते हो तो डिसकंटिन्यू कर दो क्लास को बच्चे, ठीक है ना। वो स्टार्टिंग के ही दस दिनों में आपको सारे पैसे वापस हो जाएंगे, सिर्फ दस दिनों का ही आपको टाइम दिया जाता है। आप कोई भी पीसी पढ़ते हैं तो आपको आइडिया लग जाता है कि मैं ग्रो कर रहा हूँ कि नहीं कर रहा हूँ। टेस्ट देने से आपके जो फैकल्टीज़ हैं उनको भी पता चल जाता है कि वो बच्चा परफॉर्म कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दस दिन के अंदर आपकी पूरी फीस वापस कर दी जाती है, फीस रिटर्न कर दी जाएगी, ठीक है ना बच्चे। ये फीस रिटर्न आपकी इसलिए की जाती है कि आपने यहाँ पे अच्छे प्लेटफॉर्म पे नहीं है, आपको भी लगता है मैं यहाँ पे ग्रो नहीं कर रहा हूँ, झूठ मूठ के मैं अपना पैसा बर्बाद क्यों करूँ। तो इसलिए बच्चे ये ऑलराउंडर क्लासेस भी किसी भी बच्चे का ऐसा फीस नहीं लेना चाहते हैं जो ग्रो नहीं कर रहा हो, जिसका डेवलपमेंट नहीं हो रहा हो, या ये भी नहीं है कि जो बच्चे यहाँ पढ़ते हैं उनका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आता है। नहीं, रिजल्ट तो बच्चों का हंड्रेड परसेंट तब आता है जो अपना हंड्रेड परसेंट परफॉर्मेंस देते हैं। जब सिक्सटी परसेंट स्कोर करने लगते हैं हर टेस्ट में तब वो हंड्रेड परसेंट पास होते हैं। लेकिन कुछ बच्चे नहीं, ये आश्वासन देते हैं, ये रिक्वेस्ट करते हैं सर अगली बार, अगली बार कर लूँगा, अगली बार कर लूँगा, इस तरह करते करते उनका पूरा सेशन कंप्लीट हो जाता है और उनमें इम्प्रूवमेंट नहीं आता है, तो वो बच्चे निश्चित तौर पे फेल भी हो जाते हैं।
तो ऑलराउंडर क्लासेस का ये मतलब नहीं हुआ कि जो बच्चे यहाँ पे एडमिशन ले लेते हैं या जो इसका टर्म्स एंड कंडीशन को फुलफिल करते हैं वो सारे के सारे बच्चों का रिजल्ट हंड्रेड परसेंट आएगा ही। नो, ये नो गारंटी वाला इंस्टीट्यूट है बच्चे, कोई गारंटी आपको हम नहीं देते हैं कि नहीं आप पास ही हो जाओगे। पास तो तभी होगे जब अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, हर सिक्सटी परसेंट हर एग्जाम में लाते हो, आपको भी आइडिया लग जाता है। और एग्ज़ाम में जब एस का पेपर देने जाते हो वहाँ पे भी आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड और उस दिन का एग्जामिनेशन मूड आप पर ये भी डिपेंड करता है, एक फैक्टर ये भी है। आप अच्छा परफॉर्म यहाँ कर रहे हो, एग्ज़ाम में गए वहाँ पे कुछ और परफॉर्म कर दिए तो रिजल्ट नहीं आता है। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रख के ही आप ऑलराउंडर क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं बच्चे, है ना। अभी क्या है कि 2022 के लिए नए क्लासेस शुरू हो रहे हैं, क्योंकि कई बच्चों का प्री का किसी किसी जगह पे एग्ज़ाम हो भी गया है 2022 के लिए, है ना। तो प्री का एग्ज़ाम हो गया है तो जो बच्चे अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहते हैं वो क्लासेस शुरू कर सकते हैं। वो क्लासेज स्टार्ट हो रही है फर्स्ट मार्च 2022 से, ठीक है बच्चे। और तीन चार महीने की क्लास होगी और तीन चार महीने में हम नाइन पीसीस कवर करते हैं। और ये जैसे मान लो अप्रैल में भी एग्ज़ाम होने का आया हुआ है टेंटेटिव डेट कि मान लो अप्रैल में एग्ज़ाम होता है, तो आप बोलेंगे सर आप तीन चार महीना कर रहे हैं तो इतना जल्दी कैसे कवर करा लेंगे। बच्चे हम जस्ट टेंटेटिव बता रहे हैं, इसीलिए बता रहे हैं कि हमें कुछ स्पीड बढ़ानी पड़ गई अपनी क्लास की, तो स्पीड बढ़ा भी सकते हैं इस एग्ज़ाम को, टाइम को, शेड्यूल को कवर करने के लिए, या ये टाइम यदि एक्सटेंड हो जाता है तो हम अपनी स्पीड को कम भी कर लेंगे। तो स्पीड को कम या ज़्यादा करना समय के अनुसार ऑलराउंडर क्लासेस करेंगे, ठीक है ना बच्चे। और फर्स्ट जनवरी से या फर्स्ट फरवरी से इसलिए शुरू नहीं कर रहे हैं क्योंकि ऑलरेडी दूसरी क्लासेस चल रही हैं, तो यही एक आइडियल टाइम है। कई जगह पे अभी प्री का एग्ज़ाम भी नहीं हुआ है, तो जहाँ पे प्री पे एग्ज़ाम नहीं हुआ तो कई बच्चे अभी रेडी भी नहीं है। तो ये एक ऐसा क्लास है कि जहाँ पे निश्चित नहीं हो पाता है कि सभी बच्चे किस दिन से फ्री हो जाएंगे, क्योंकि सबका प्री का एग्ज़ाम अलग अलग टाइम पे हर ऑफिसेस कराते हैं, उनका रिजल्ट अलग अलग आता है, बच्चों को श्योरिटी नहीं होती है कि वो पास प्री करेंगे कि नहीं करेंगे, इसलिए सब लोग एक साथ इनरोल नहीं होते हैं और ये समस्या आती रहती है। इसलिए एक मार्च से एक डेट निर्धारित किया गया है कि जिसको पढ़ना है एक मार्च से अपना इनरोलमेंट, अभी एक मार्च से क्लास के लिए इनरोलमेंट शुरू हो गया है, करा सकते हैं, ठीक है ना बच्चे। इस बीच में आप क्या कर सकते हैं, ऑलराउंडर क्लासेस की वीडियो क्लासेस होती हैं बच्चे, है ना। पहले से जो क्लासेस हुई हैं उनकी सारी रिकॉर्डेड वीडियो क्लासेस हैं, वो सारे वीडियो क्लासेस आप ले के पढ़ के देख सकते हो कि आपका टाइम वेस्ट ना हो।
है ना। लेकिन ये भी रिकॉर्डेड वीडियो की फीस वही है। ये कोई बच्चों के मन में डाउट रहता है कि सर लाइव क्लासेस की ये फीस है, रिकॉर्डेड क्लासेस तो फ्री होती होंगी या रिकॉर्डेड क्लासेस का कोई आ, कम फी लगता होगा, ऐसा कुछ नहीं है बच्चे। अभी आज के डेट में Allrounders क्लासेस के बहुत सारे बच्चे रिकॉर्डेड क्लास ही देख रहे हैं, इसलिए देख रहे हैं कि रिकॉर्डेड क्लास में ये फैसिलिटी होती है कि आप जितनी बार मर्जी अपनी क्लास को सुनो, आपकी लर्निंग स्पीड जितनी है उस स्पीड से उसको सुनो, है ना। आपको सुबह मान लो Allrounders क्लासेस में क्लास का टाइम मॉर्निंग सिक्स टू सेवन और सेवन टू एट, दो बैच, दो पीसी चलती है, कोई भी दो पीसी, तो इसमें सारे बच्चों को ये सूट टाइम नहीं करता है। शाम की कोई क्लास नहीं होती है, दोपहर की कोई क्लास नहीं होती है, तो बच्चों को इफेक्टिव नहीं लगता है ये टाइमिंग। तो इसलिए अभी Allrounders क्लासेस वीडियो क्लासेस पे ही फोकस कर रहे हैं। वीडियो क्लास करो, वीडियो क्लास इतनी इफेक्टिव है जो लाइव क्लास से भी अच्छी है। क्यों? क्योंकि लाइव क्लास में एक तो सुबह जगने का समय वाली समस्या ख़त्म, दूसरा क्लास में आप अपने हिसाब से चलना चाहते हो लेकिन ज़्यादा बच्चों की संख्या होगी तो क्लास के हिसाब से चलना पड़ता है। हाँ, आप वीडियो अपने टाइम पे देखो, इसको पॉज कर दो, यहाँ वीडियो की क्वालिटी बढ़ाने का प्रोविज़न है, वीडियो की क्वालिटी बढ़ा सकते हो, कम कर सकते हो, स्पीड बढ़ा सकते हो, टू एक्स स्पीड में देख सकते हो, वन पॉइंट फाइव में, नॉर्मल में, जिससे भी आप चाहो पॉज करके देख सकते हो, कर सकते हो, नोट कर सकते हो। तो फ्री टाइम में आप अपने ऑफिस टाइम के बाद जो आपकी लंच ब्रेक या जब भी आपको टाइम मिलता है बीच में भी, तो आप इसको यूटिलाइज़ कर सकते हो। वीडियो क्लासेस आप कहीं भी देख सकते हो, यूट्यूब पे अपना देख सकते हो, मतलब ये पेड क्लास है, पहले तो ये याद रखना, पेड क्लास के यूट्यूब पे या फिर Smart TV पे देख सकते हो, सारी सारी पेड क्लास है ना, चाहे अपने Laptop पे, Computer पे, है ना, या Mobile पे या टैबलेट पे, चाहे android phone आपके पास हो या आईओएस हो, कहीं भी आप इसको देख सकते हैं। इस वीडियोस को टेस्ट भी आप दे सकते हैं, मतलब बड़े स्क्रीन पे ये सारी फैसिलिटीज़ आपको अवेलेबल है। जो आपके पास स्क्रीन है उस पर आप टेस्ट भी दे सकते हो, टेस्ट सीरीज दे सकते हो, वीडियोस देख सकते हो। तो इतनी फैसिलिटीज़ और वीडियो सभी पीसीस की हैं, सभी पीसीस के साथ साथ जो नाइन पीसी हमने पहले बताया आपको वो सारी पीसीस की हैं। और इसके अलावा आपको चैप्टर वाइज या आ, जैसे कोई भी एक चैप्टर उठा लें तो उस चैप्टर के लाइन बाय लाइन चीज़ों को बताया गया है, पढ़ाया गया है। वो इंग्लिश की जो किताब आती है, गवर्नमेंट ने जो प्रिस्क्राइब किए हैं किताब, वो इंग्लिश की किताबों से ही पढ़ाया गया है। इंग्लिश की किताबों से आपको हिंदी में पढ़ाया गया है, है ना।
किताब इंग्लिश की है, समझाई उसको हिंदी में गया है, क्योंकि इंग्लिश में बहुत सारे टर्म ऐसे यूज किए गए हैं जो इंग्लिश पढ़ने वाले को भी समझ में नहीं आते हैं ठीक से। और बहुत सारे बच्चे हिंदी बैकग्राउंड से होते हैं जिनकी हिंदी ही मातृभाषा या जो एजुकेशनल लैंग्वेज हिंदी में ही रही है हिंदी मीडियम से, तो उनको लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो इंग्लिश किताब को ही हिंदी में पढ़ाया गया, बट हिंदी में स्टडी मटेरियल नहीं है। ये भी आपको बताऊं, ऑलराउंडर क्लासेस के पास हिंदी में स्टडी मटेरियल नहीं है, है ना। ना हिंदी में हम कोई मटेरियल प्रोवाइड करते हैं। हाँ, हमारे जो टेस्ट होते हैं वो बाइलिंगुअल होंगे, आपको वो इंग्लिश में होगी पहली प्रायोरिटी, और नीचे हिंदी भी लिखा होगा ताकि आपको कहीं सपोर्ट लेने की ज़रूरत पड़े तो हिंदी में ले सकते हैं। तो टेस्ट आपके बाइलिंगुअल होंगे, क्लासेज आपकी इंग्लिश किताब से पढ़ाए जाएंगे। और इसमें भी दो तरह से चीज़ें पढ़ाई गई है ऑलराउंडर क्लासेस में। एक तो जो बुक प्रेस्क्राइब्ड की गई है सिलेबस में आपकी, गवर्नमेंट की बुक्स, गवर्नमेंट की पीडीएफ, उन सारों को एक एक चैप्टर को, एक एक लाइन को, एक एक बातों को पढ़ाया गया है। दूसरा, Allrounders क्लासेस ने कुछ नोट्स बनाए हैं, है ना, कुछ नोट्स बनाए हैं इन किताबों के ही बेस पे, इनके ही फिल्टर करके जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं या जो चीज़ें हमें ज़रूर जाननी चाहिए या सिंपल भाषा में जाननी चाहिए, उस तरह Allrounders ने कुछ नोट बनाए हैं इन चीज़ों के बेस पे, तो उसको भी पढ़ाते हैं। तो दो पढ़ाई वीडियो की हो गई आपकी, एक तो ऑलराउंडर क्लासेस के नोट्स के आधार पे जो वीडियोज़ हैं वो, और दूसरी गवर्नमेंट की प्रिस्क्राइब्ड जो बुक है उसके आधार पे। तो दो वीडियो, दो सीरीज की वीडियो आपको मिलती है, नोट्स के बेस पे और टेक्स्ट बुक के बेस पे, ठीक है। तो वीडियो की क्लासेस की ये फीचर्स है। और आज के डेट में किसी को अपना समय बचाना है तो वीडियो क्लास शुरू कर देना चाहिए, है ना। टेस्ट सीरीज आपको उसके बाद से जो ही आपका कंप्लीट कोर्स हो जाता है तो एक कंप्लीट टेस्ट शुरू हो, सीरीज होती है। पहले जो टेस्ट होगा वो पार्ट वाइज होगा, मतलब जैसे जैसे चैप्टर कंप्लीट होता है वैसे वैसे टेस्ट, और फिर उसके बाद से जब टेस्ट सीरीज शुरू होगी आपकी, जिसमें कई टेस्ट के नाम सीरीज हैं, स्टैगर्ड टेस्ट, मॉक टेस्ट या जनरल टेस्ट, कॉमन टेस्ट, कई भी एक्स्ट्रा क्लास टेस्ट, कुछ भी टेस्ट का नाम बना के आपको फुल सिलेबस का, उस फुल सिलेबस मतलब उस पीसी के जितनी भी किताबें उसमें हैं, दस हैं, बारह हैं, चौदह हैं, पाँच हैं, दो हैं, क्योंकि अलग अलग पीसी में अलग अलग किताबों की संख्या है, तो फुल सिलेबस पे आपको टेस्ट लिया जाएगा और वो टेस्ट कई बार होंगे ताकि आपका ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके, ठीक है ना बच्चे। ये थोड़ा सा ध्यान देने बात है कि ऑलराउंडर क्लासेस में आपको ऑलराउंड डेवलपमेंट पे ध्यान दिलाया जाता है। ऑलराउंड डेवलपमेंट का मतलब ये होता है कि आपके बिहेवियर पे भी, आपके डिसिप्लिन पे भी बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाता है इसमें। इसलिए कुछ कंडीशंस हैं, आप बच्चे इसको ज़रूर पढ़ लेना और सुन लेना, क्योंकि होता क्या है, कुछ एक्सपीरियंस ऐसे भी आए हैं, बीटर एक्सपीरियंस, कि आ, कुछ बच्चे, चूँकि कुछ बच्चे ही नहीं, सभी बच्चे तो नौकरी में ही हैं। आप लोगों के जो भी ऑलराउंडर क्लासेस के एसएस के एग्ज़ाम देने वाले जो कैंडिडेट्स हैं वो सारे एम्प्लॉयड हैं, और एम्प्लॉयड का लेवल भी अलग अलग बच्चे हैं ना। कोई डायरेक्ट डबल ए ओ ही आए हैं, या कोई डिविजनल अकाउंटेंट आए हैं, या कोई ऑडिटर आए हैं, या अकाउंटेंट आए हैं, ऐसे भी आए हैं, कोई डीओ आए हैं, कोई क्लर्क आए हैं, कैसे भी आए हैं, या कोई एमटीएस से प्रमोट होके भी इस कैडर में ज्वाइन किए हैं, अकाउंट्स कैडर या ऑडिट कैडर में, या फिर कोई स्पोर्ट्समैन डायरेक्ट आए हैं, या कोई फिर कंपनसेट ग्राउंड पे आए हैं। तो हर वैरायटी के बच्चे आए हैं, बट वो आज के डेट में सभी एम्प्लॉयड ही हैं, कोई अनएम्प्लॉयड बच्चे का ये क्लास नहीं हो रहा है। तो सभी बच्चों की अपना अपना बच्चे जब नौकरी मिल जाती है, या हमको लगता है कि मैं नीचे वाले से ऊपर हूँ क्योंकि इस ग्रुप में तो सारे लोग हैं, तो थोड़ा ये नेचुरल है, स्वाभाविक है कि ईगो आ जाती है। ईगो आ जाती है तो वो जब ऑलराउंडर क्लासेस में आते हैं तो ऑलराउंडर क्लासेस में उनकी जो क्लासेस के दौरान जो उनसे बात होती है, उनको प्रोग्रेस कराने के लिए कुछ बातें ऐसी बोली जाती है कि स्टूडेंट्स का ऑलराउंड डेवलपमेंट हो सके, कोई बात ऐसी उसके दिमाग में लग जाए कोई, क्योंकि ऑलराउंडर क्लासेस एक बुक सेलर नहीं है बच्चे, है ना, बुक सेलर नहीं है या कोई पब्लिशर नहीं है, ये एक एजुकेटर है, है ना, एक टीचर है। तो ये टीचर के होने के नाते ये सारे ये बच्चों को, चूँकि ये ट्रेंड होते हैं, इनको सब पता है कि किस बच्चे को कौन सी कमजोरी पे स्ट्राइक करेंगे कि उसका ज़्यादा डेवलपमेंट होगा। तो उसी दौरान किसी बच्चे को कुछ बोला जाता है तो उनको बुरा लग सकता है, या स्टार्टिंग में भी कई बच्चे आते हैं तो अपने एटीट्यूड से बात करने की कोशिश करते हैं। तो ये सब चीज़ें ऐसे विद्यार्थियों के लिए ऑलराउंडर क्लासेस अलाउ करते ही नहीं है। पहले से ही आप देख लो, हम एक आदर्श विद्यार्थी, क्योंकि जो आप लोग कैंडिडेट के रूप में आते हैं ना, क्योंकि आप लोग सर्विस पर्सनल हैं, सर्विस कर रहे हैं, तो आप लोगों के दिमाग में होता है कि मैं तो ऑफिसर हूँ, या मैं अच्छे पोस्ट पे हूँ, या अच्छी तैयारी कर रहा हूँ, यूपीएससी की तैयारी कर रहा हूँ, या मैं तो छोटे पोस्ट पे आ गया हूँ, बट हूँ मैं यूपीएससी लेवल का। ऑलराउंडर क्लासेस आपको आपको शुभकामना देता है कि आप जिस पोस्ट पे और आगे बढ़ना चाहें बढ़ते रहें, क्योंकि वो तो हेल्प करने के लिए ही बना हुआ है इंस्टीट्यूट। पहले से ही आप ऊंचे अधिकारी हैं, यूपीएससी में, आईएएस में या बड़े कैडर में आप जाना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बट जब तक आप यहाँ पढ़ रहे हैं तब तक तो आप यूपीएससी के ऑफिसर तो नहीं है ना, इसलिए आपको स्टूडेंट बन के ही यहाँ पे पढ़ना होगा। और स्टूडेंट यदि बनते हैं तो ही इस क्लास में आपको एक्सेप्ट किया जाता है। यदि आप कैंडिडेट बन के या ऑफिसर बन के या इस तरह अपने तरफ से क्लास को रेगुलेट करने की कोशिश करेंगे, या जो नियम मर्यादाएं हैं या जो सिस्टम है उस पर आपको लगता है कि नहीं मैं चेंज नहीं होऊंगा, सिस्टम को चेंज करना है, तो ऑलराउंडर क्लासेज आपको रिक्वेस्ट करते हैं, आपको करबद्ध प्रार्थना करते हैं कि प्लीज़ आप इस क्लास में एडमिशन ना लें।
ना ना इंक्वायरी करके अपना टाइम ख़राब करें और ना Allrounders क्लासेस के टाइम ख़राब करें, क्योंकि देखो बच्चे हर चीज़ आपके हिसाब से नहीं चलेगी और हर बच्चे अपने आप में, हर कैंडिडेट अपने आप में यूनिक होते हैं। ऑलराउंडर जब पढ़ाते हैं तो लोग कैंडिडेट्स को बच्चे कहते हैं, क्योंकि उनको एज ए स्टूडेंट उनके दिमाग में साइकोलॉजी भरना चाहते हैं। आप लर्नर हो, भले ही आपको लगता है मैं तो अर्नर हूँ, ठीक है, आपकी पोस्ट कम नहीं हो रही है, आप अच्छे और ग्रो करो, बट आपको एज ए लर्नर ही हम ट्रीट करते हैं। यदि आप लर्नर हो, ओबीडियंट हो, डिसिप्लिन्ड हो, तो ही आपको इस क्लास में जगह मिलेगी बच्चे, नहीं तो आप भी अपना टाइम ख़राब करोगे, Allrounders क्लासेस के सिस्टम को ख़राब कर, करने की कोशिश करोगे, तो ये रिटेलिएशन हो जाता है, ये कंट्राडिक्टरी बातें होती हैं, कंट्रोवर्सी होती हैं एक दूसरे के प्रति, वो अच्छी बातें नहीं है बच्चे, क्योंकि हम दोनों लोग टीचर और टाट में इतना अच्छा रिलेशन होना चाहिए कि अभी पढ़ाई के दौरान भी खुश रहें और जब डबल ए ओ बन जाएं और, और अलग ऊपर पोस्ट भी, भी पहुंच जाएं, सीनियर ए ओ बने या डी ए जी बने या जो भी आपकी ख्वाहिश है वो सब बने, तो एक अच्छा रिलेशन, एक अच्छी रिमेम्बरेंस रहे, एक मेमोराइज रहे ना। तो इस तरह के यदि बच्चे आप चाहते हो तभी इस क्लास को ज्वाइन करना, नहीं तो हम पहले से ही आपको रिक्वेस्ट कर रहे हैं, आपको हाथ जोड़ के प्रार्थना कर रहे हैं बच्चे, आप अपना टाइम या अपनी एनर्जी को यहाँ वेस्ट मत करो। टकराव की स्थिति होना अच्छी बात नहीं है, आपसे निवेदन किया जा रहा है ना बच्चे। और चूंकि सिस्टम ये फुल प्रूफ है, कई सालों से ये सिस्टम चल रहा है और इसी, अ, फी और फाइन सिस्टम के चलते बच्चों ने काफ़ी डेवलप किया है। जो कई कैटेगरी के बच्चे आए हैं हमारे यहाँ, सभी कैटेगरी के बच्चे, अ, डबल ए ओ बनने के लिए पढ़ाई किए हैं और बने भी हैं, है ना। तो ये, ये जो फाइन का सिस्टम है ये बच्चों को उल्टा लगता है, क्योंकि किसी भी इंस्टीट्यूट में ये सिस्टम नहीं है, सिर्फ Allrounders क्लासेस ही लगता है। फी तो सब में है, या कई जगह पे फी भी नहीं लगती है, क्योंकि यूट्यूब पे तो बहुत क्लासेस फ्री में भी मिलती हैं, बट Allrounders क्लासेस फी लेता है। चलो बच्चों को ये इतना समझ में आता है, बट फाइन सिस्टम वो बिल्कुल ही नया देखते हैं, सुनते हैं, तो उनका दिमाग खराब होता है, वो उल्टी बातें करते लगते हैं। आप करो उल्टी बातें करने कोई आप ये स्वतंत्र हो आप, लेकिन क्लास में ज्वाइन करके उल्टी बातें मत करो। पहले आप जो करना है करो, क्योंकि देखो इस सिस्टम में जब आ गए आप, आप मिलिट्री ऑफिसर बन गए तो मिलिट्री के रूल रेगुलेशन आपको फॉलो करना पड़ेगा ना। यानी जिस डिपार्टमेंट में जाते हैं या जिस क्लास में जाते हैं उसका जो डेकोरम है या जो उसका सिस्टम है वो किस लिए बनाया गया है उसको फॉलो कर सकते हैं तो ठीक है, नहीं तो ऐसे इंस्टीट्यूट पे जाना ही नहीं है। फाइन की स्पेलिंग बच्चे देखो एक ही है, ये फाइन वो आप लोग के दिमाग में जो फाइन है ना, आप सोचते होंगे कि सर फाइन लेना चाहते हैं या फ़ी के साथ इनका एक और कमाई का साधन होना चाहिए फाइन का, ऐसा बिल्कुल इंटेंशन हमारा नहीं है बच्चे। हम प्यार से आपको फाइन बनाना चाहते हैं, रिफाइन करना चाहते हैं। ये है हमारा स्पेलिंग, स्पेलिंग दोनों की एक ही है, इसका भी इसका भी। हमारा इंटेंशन आपको ये फाइन बनाना होता है, अच्छा से अच्छा बना देना, जो आप आए थे उससे इम्प्रूव करा देना, रिफाइन कर देना। बट ये सिस्टम क्यों लगाते हैं? आप बोलोगे सर ये तो हार्ड रूल है, ऐसा तो ये सिस्टम ठीक नहीं है, ये मोटिवेशन का सिस्टम ठीक नहीं है। मैं एक्सेप्ट करता हूँ, लेकिन कुछ बच्चों के लिए ये फाइन इतना अच्छा मोटिवेशन का काम करता है, कोई भी आदमी अपना एक रुपया बेकार का खर्च नहीं करना चाहता है बच्चे। उसका हम allrounder classes psychological effect use करना चाहते हैं। अब भले आपको पसंद ना हो, तो एक दो बच्चों को पसंद ना हो, तो एक दो बच्चों के लिए ऑलराउंडर क्लासेस इस सिस्टम को हटा नहीं सकते बच्चे, है ना। आपसे फाइन लेने का कोई औचित्य नहीं है, ना आपसे फाइन लेना हम चाहते हैं। तीन चांस आपको देते हैं इम्प्रूव करने का, इसीलिए थ्री टेस्ट है ना, थ्री टेस्ट में आप इम्प्रूव कर जाओ तो आपको फाइन नहीं ली जाएगी। बट लगातार तीन बार गलतियां कर रहे हो, साठ परसेंट से कम ला रहे हो, क्योंकि बच्चे जितना आप अच्छा क्वालिटी दोगे ना उतना ही तो अच्छा ऑफिसर बनोगे। आप कहते हो सर पास होने के लिए एसएस में तो 45 परसेंट चाहिए, आप क्यों 60 परसेंट, आप कमाने के चक्कर में पड़े हो। नहीं बच्चे, ये बातें नहीं है, आप 45 परसेंट पर ही पास होते हैं, ये सही बात है, लेकिन 45 परसेंट पे पास होते हैं। मैं ये कहना चाहता हूँ कि बच्चे एक दो क्वेश्चन भी आपका गलत हो जाएगा तब तो 44 नंबर आ जाएगा ना, 43 नंबर आ जाएगा। तो हम चाहते हैं कि नहीं, पहले से ही आप इस तरह तैयार होकर जाओ कि कोई गलतियां भी हो जाएं, यहाँ मैं आपको इतना हार्ड वर्क कराना करा के इस लेवल तक लाना चाहता हूँ कि आप श्योर पास हो जाओ। और लाइफ में भी जब आप ऑफिसर बनोगे ना, सिर्फ पास होना ही इंटेंशन नहीं है, क्योंकि मैं बताया ऑलराउंडर क्लासेज आपको एक ऑलराउंड डेवलपमेंट कराना चाहते हैं, एक अच्छा ऑफिसर बनाना चाहते हैं, एक क्वालिटेटिव ऑफिसर बनाना चाहते हैं। सिर्फ जो 45 पे पास होता है और एक 60 प्लस में पास होता है, आप नहीं समझते हो इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती होगी। जब ये ऑफिसर अपने ऑफिस में जाते होंगे, इनके नीचे अधीनस्थ जो कर्मचारी काम करेंगे तो वो कितने ही कम कंफर्टेबल होकर काम करेंगे, क्योंकि इसके ऑफिसर को सारी नॉलेज है, अच्छा क्वालिटी में फर्स्ट डिवीजन में पास हुआ है, साठ परसेंट मीन्स फर्स्ट डिवीजन में। अब फर्स्ट डिवीजन में जो पास हुआ है बच्चे, वो तो कल को अच्छा प्रमोशन भी उनका होगा, सीनियर वो बनेंगे, डीएजी बनेंगे, सीनियर डीएजी बन सकते हैं, या और भी क्वालिटी तो होती है ना। प्रमोशन नहीं भी हो बट एक ऑफिसर का रुतबा तब होता है जब वो ऑफिसर नॉलेजफुल हो, उसको नॉलेज इज पावर है ना बच्चे, नॉलेज को ही शक्ति कहा जाता है। जिसके पास जितनी अच्छी नॉलेज हो तो वो नॉलेज कहाँ से आएगी? पढ़ने से, पढ़ेंगे तो अच्छे मार्क्स आएंगे। इसलिए हम सारी क्वालिटी, सारी चीज़ों को ऑलराउंड डेवलपमेंट कराने के लिए हमने आपको ये क्राइटेरिया बनाया बच्चे।
ठीक है। बट इस क्राइटेरिया को जो नहीं फॉलो करना चाहते हैं तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, it is a request, written request कि आप अपना टाइम ख़राब ना करें, क्योंकि टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, है ना। रिक्वेस्ट है आपसे, प्लीज़ इंक्वायरी ना करें या फिर एडमिशन ना लें, है ना बच्चे। अदरवाइज पे प्लस फाइन ये सिस्टम अप्लाई होगा ही होगा। प्लस आपको वीडियो क्लासेस पर ही क्लासेस अब चलेंगी, डायरेक्ट लाइव क्लासेस अभी नहीं मिल सकती हैं, क्योंकि सबका टाइम अलग-अलग हो रहा है। कोई ऑफिस में कई बच्चा कौन सा पीसी के लिए इम्पोर्टेंस महसूस करता है, कोई और करता है, इसलिए वीडियो क्लासेस से ही आपको काम चलाना है। और ये जो फीस बताई गई है आपको वो वीडियो क्लासेस की ही है। लाइव क्लासेस यदि मिल जाता है तो वो ठीक है, लाइव क्लासेस नहीं भी करते हैं तो video classes is equally applicable बच्चे, ठीक है ना। तो आप इसको वीडियो क्लासेस ही समझें, ये लाइव क्लास नहीं है। लाइव क्लासेस समय मिलेगा, यदि कुछ आवश्यकता हुई तो लाइव क्लासेस कराएंगे। हाँ, आपको एक ज़रूर रहेगा कि सर मैं वीडियो क्लास करूंगा तो मुझे तो डाउट होगा तो हम कहाँ जाएंगे। डाउट के लिए बच्चे आपको हमने एक ऑलरेडी एक डिस्कशन ग्रुप बनाया हुआ है व्हाट्सएप पे। उस डिस्कशन ग्रुप में आप अपना doubts पोस्ट करेंगे, ठीक है। और उस doubts ग्रुप को सबसे पहले हैंडल कौन करेगा, जो सीनियर बच्चे हैं या जो पहले से पढ़ रहे हैं या जो अभी ही पढ़ रहे हैं बट वो पढ़ने में अच्छे हैं और उनको लग रहा है कि इसका जवाब मैं देता हूँ। तो हम सभी बच्चों को ही ऑलराउंडर बनाना चाहते हैं, एक ऑलराउंडर नहीं है। जो इस क्लास में पढ़े वो सब Allrounders की कैटेगरी में Allrounders का टैग यूज़ करें, तो वो पता करे, क्योंकि उस क्वेश्चन पे उसकी भी मास्टरी चाहिए। उस क्वेश्चन को जो डाउट है उसका डाउट नहीं होना चाहिए था, तो वो खोजे किताबों में उसका आंसर कहाँ पे है, किस जगह पे, कौन सी अथॉरिटी में, वो कोट करे कहाँ पे ये बात लिखी गई है, और वो फर्स्ट जो उसका रिप्लाई देता है doubts का वो कैंडिडेट्स ही देते हैं। जब कैंडिडेट सेटिस्फैक्ट्री रिप्लाई नहीं देते हैं या इनकम्प्लीट रिप्लाई देते हैं या गलत रिप्लाई दे देते हैं या बिल्कुल ही नहीं दे पाते हैं, तो Allrounders फिर ज़रूर इसकी रिप्लाई देते हैं। आपकी जो doubts हैं, जो जो मन में संदेह है, उसको क्लैरिफिकेशन ज़रूर Allrounders करते हैं, ताकि आपको उस पेपर में पूरा कॉन्फिडेंस डेवलप हो जाए, कोई भी डाउट ना रह जाए, ठीक है। तो हम डाउट ग्रुप भी आपको अटेंड करते हैं, plus video classes, test material, और फीस में कोई कंसेशन नहीं हो चाहिए, इसका थोड़ा सा ध्यान रखना है, कोई बार्गेन नहीं करना है। जो सिस्टम है, चाहे सिस्टम के थ्रू या फिर फीस और फाइन या क्लासेस या कोई भी चीज़ के लिए बार्गेनिंग करना बिल्कुल अलाउड नहीं है। इसलिए हमने यूट्यूब पे आपको क्लैरिटी के साथ बताया है कि कोई भी चीज़ ओपन रहे, कोई भी चीज़ हिडन नहीं है। आप इसको पढ़ लेना ठीक से, इसको पॉज कर करके देख लेना। फीस आपको सारा कुछ इसमें बताया गया है, सारा फीस स्ट्रक्चर, सारी क्लासेस के बारे में, आप देख सकते हैं, सुन सकते हैं, सब कुछ इसमें बच्चे स्टडी मटेरियल के बारे में भी बताया गया है। आप इस ब्रोशर को मंगा के पढ़ना चाहो तो हमें व्हाट्सअप कर देना, आपको हम ये ब्रोशर भेज देंगे। व्हाट्सअप का हमारा ये नंबर है, ठीक है बच्चे। इन्हीं शब्दों के साथ जय हिंद, खुदा हाफिज़, खुश रहो। और जो बच्चे हमारे यहाँ पढ़ें वो भी पास हों, जो ना पढ़ें वो भी पास हों, सभी के प्रति हमारी शुभकामना है बच्चे, है ना। शुभ भावना है, शुभकामना है। Allrounders किसी बच्चे को पैसा लेने के चक्कर से कोई उम्मीद नहीं करना चाहते हैं कि हम पैसे हम बच्चे से लेंगे। नो, पैसा लेना हमारा मेन मकसद नहीं है। हमारा नो प्रॉफिट नो लॉस पे क्लासेस चल रही हैं। जितने टीम मेंबर हैं उसके अनुसार उनको रेमुनरेशन मिल जाते हैं, सर्विस प्रोवाइडर को फी हो जाती है, इसलिए कोई ऐसी बात नहीं है बच्चे, है ना। और हमारी टीम बहुत छोटी है, Allrounders की फैकल्टी में टीचिंग फैकल्टी एक ही है, वही सारा पीसीस को पढ़ाते हैं, बाकी और भी सपोर्टिंग हैंड है जो स्टडी मटेरियल तैयार करते हैं या क्वेश्चन सेट तैयार करते हैं या आपको आ, सारा जो सर्विस प्रोवाइड कराते हैं, ये सारी चीज़ें हैं। बट पढ़ाने के फैकल्टी एक ही हैं जो ऑल नाइन पीसीस पढ़ाते हैं। तो जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि मैंने सारे पॉइंट्स आपको कवर कर दिए हैं। और फिर से आपको बेस्ट विशेष, नए साल की भी शुभकामनाएं और एग्ज़ाम्स जो आपके 2022 में होने वाले हैं उसके लिए भी बहुत बहुत शुभकामनाएं बच्चे। ओके, ऑल द बेस्ट। आप लाइफ को एंजॉय करो, खुश रहो, टेक केयर। कोविड का पीरियड चल रहा है, अपने को अपनी फैमिली को।